Bihar में अंठानवे प्रतिशत लोगों के पास क्यों नहीं है सरकारी नौकरी? prashant kishore ने तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार की खोल दी है पोल। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. राजनीतिक रणनीतिकार कहे जाने वाले प्रशांत किशोर इन दिनों बिहार की राजनीतिक गलियारों में काफी ज्यादा चर्चाओं में हैं। एक तरफ प्रशांत किशोर लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के कार्यकाल को लेकर सवाल खड़े रहते करते रहते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बिहार में प्रतिशत लोगों के पास सरकारी नौकरी क्यों नहीं है, इसको लेकर भी उन्होंने बड़ा खुलासा किया है। आखिरकार प्रशांत किशोर ने क्या बोला है, चलिए हम आपको बताते हैं। पटना के बापू सभागार में प्रशांत किशोर के भाषणों का फोकस युवाओं पर रहा है। पीके के भाषण पर केंद्र हमेशा से ही बेरोजगारी, पलायन और बेहतर शिक्षा जैसे मुद्दे रहे हैं। बापू सभागार में इसकी झलक भी दिखाई दी। पीके ने बापू सभागार में इन्हीं सब मुद्दों को लोगों के सामने उठाया है। पीके ने बिहार के लोगों को बताया है कि ऐसा क्यों हुआ है कि बिहार के युवा दूसरे राज्यों में रोजगार के लिए पलायन कर रहे हैं। पलायन और बेरोजगारी जैसी गंभीर समस्याओं से कैसे निपटा जा सकता है। रोजगार और पलायन पर बात करते हुए पीके ने कहा है कि चपरासी से लेकर मुख्य सचिव तक की संख्या को भी अगर हम जोड़ दें तो तब भी पिछले 75 साल में सिर्फ 23 लाख लोगों को सरकारी नौकरी मिली है। यानी कि पिछले 75 साल में गठित हुई 30 से ज्यादा सरकारों ने सिर्फ 23 लाख लोगों को ही सरकारी नौकरी दी है। नीतीश तेजस्वी का नाम लिए बिना ही पीके ने उनके दावे को हवाबाजी का करार दिया है। पीके ने कहा है कि बिहार में सिर्फ एक दशमलव नौ सात प्रतिशत लोग ही सरकारी नौकरी करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे सपने दिखा रहे हैं कि अगर हम सत्ता में आएंगे तो एक साल में 10 लाख सरकारी नौकरी दे देंगे। प्रशांत किशोर आगे कहते हैं कि बिहार में 98% लोगों के पास सरकारी नौकरी नहीं है और बहुत हद तक उन्हें मिलेगी भी नहीं। पीके आगे कहते हैं कि भले ही सभी लोगों को सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती, लेकिन लोगों के पास रोजगार जरूर होना चाहिए। प्रशांत किशोर ने कहा है कि यहाँ रोजगार नहीं है क्योंकि रोजगार पैदा करने के लिए साधन सुविधाएं होनी चाहिए, वो बिहार के पास नहीं है। प्रशांत किशोर ने आगे कहा है कि जिन युवाओं को नौकरी नहीं मिल रही है, यदि उन्हें खेती या खुद का बिजनेस करने के लिए सरकार की ओर से सस्ते दर पर पांच से दस लाख रुपए लोन मिल जाए तो कुछ ना कुछ बेहतर रोजी रोजगार का काम वो जरूर कर ले सकते हैं कि प्रशांत किशोर ने रोजगार को लेकर बिहार सरकार पर निशाना साधा है, तेजस्वी यादव नीतीश कुमार पर निशाना साधा है, रोजगार के मुद्दे को उठाया है और रोजगार के मुद्दे पर युवाओं को कहा है कि अगर कोई व्यक्ति आपके पास आके ये सारी बातें कहता है कि अगर उनकी सरकार बन गई तो वो एक साल में दस लाख से ज्यादा रोजगार देंगे, तो वो व्यक्ति झूठ बोल रहा है, वो व्यक्ति गलत बोल रहा है। अब देखना होगा कि प्रशांत किशोर के बयान को लेकर सत्ता पक्ष आने वाले दिनों में क्या कुछ जवाब देती है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।